Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट welcome है। तो आज फिर एक आइसक्रीम की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जो भी है Matka Kulfi ice cream. और ये बिल्कुल प्योर दूध से हम बनाने वाले हैं। प्योर dudh se banne wali icecream सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है, ना किसी चीज़ का हम मिलावट करेंगे, बहुत ही अच्छी और प्योर दूध से हम ये आइसक्रीम बनाएंगे। जैसे हम मार्केट में Matka kulfi तो खाते ही हैं, उसके जैसे इसका फ्लेवर आने वाला है। और जैसे मार्केट में खाते हैं उससे तो अच्छी लगेगी, क्योंकि जो हम घर में बनाने वाले हैं, घर में जो हम बनाते हैं वो उसकी बात तो अलग ही होती है, मार्केट से अलग ही होती है। मार्केट की चीज़ जो हम खाते हैं वो हमारे आंखों के सामने थोड़ी बनती है, हम खुद बनाते हैं उसकी बात ही अलग होती है। तो देख सकते हो कितनी अच्छी लग रही है दिखने में, जितनी अच्छी ये खाने में है। तो बने रहिए वीडियो में, वीडियो को स्किप मत करिएगा, मैंने किस तरह से बनाई है। तो ये देखिए, ये मैंने लिया है नॉन स्टिक कढ़ाई और इसमें मैं डाल दे रही हूँ दूध। दूध करीबन आधा किलो के लगभग ही मैं ले रही हूँ और ये फुल फेट वाला दूध है और पहले ही ऑलरेडी मैंने गर्म कर रखा था, इसलिए इस पर मलाई आ रखी है। आप चाहो तो कच्चा दूध ले लीजिए, जैसे फुल फेट वाला ले लीजिए, और यदि फुल फेट वाला नहीं लेना चाहो तो आप टोन मिल्क वाला भी ले सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। फुल फेट वाले में जल्दी जैसे थिकनेस आ जाती है और टोन मिल्क वाले में थोड़ा टाइम लगता है, बस इतना ही फ़र्क होता है। और जैसे टोन मिल्क होता है उसमें भी आप आराम से बना सकते हो, उसका भी मैं आगे बताऊंगी क्या करना है। तो टोन मिल्क से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इधर हमारा दूध है जो बॉईल हो गया है, देख सकते हो बॉईल हो गया है हमारा दूध है जो। और और भी हमने आइसक्रीम की रेसिपी शेयर की हुई है, यदि आपने नहीं देखी हो तो मैं उनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जाके देख लीजिएगा। और इधर मैंने डाल दी है जैसे बादाम की कतरन कट करके डाली है। वो क्या होता है कि जैसे हमारी आइसक्रीम बनेगी तो मुंह में आती है, बहुत ही अच्छी लगती है और देखने में भी अच्छी लगती है। इधर मैंने ले रही हूँ कॉर्नफ्लावर। तो कॉर्नफ्लावर का हम क्या करने वाले हैं आगे बताएंगे। तो ये करीबन एक चम्मच के लगभग, ये ज़्यादा नहीं लेना है, बिल्कुल एक चम्मच ही लेना है। तो कॉर्नफ्लावर हमें किस काम के लेना है ये आगे मैं बताऊंगी। तो कॉर्नफ्लावर में मैं बिल्कुल सादा पानी यूज कर रही हूँ, सादा पानी यूज करना है, इसको अच्छे से मिला लेना है और फिर हमें आगे यूज लेना है। तो ये मैंने एक चम्मच के लगभग लिया है, इससे ज़्यादा आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। आधा किलो दूध में यूज कर रही हूँ मैं। अब मैं ये दूध हमारा बिल्कुल बॉईल हो चुका है और अब मैं इसमें डालने वाली हूँ कॉर्नफ्लावर। तो कॉर्नफ्लावर हम क्यों डाल रहे हैं, क्योंकि हमारे दूध की थिकनेस जल्दी हो, क्योंकि हमें बिल्कुल जैसे रबड़ी बनानी होती है वैसे हमें इंतज़ार नहीं करना ज़्यादा देर तक। तो इसलिए हमने इस कॉर्नफ्लावर ज़्यादा हमें जलाना भी नहीं है कि हमारी आइसक्रीम ज़्यादा बन जाए, इसलिए हमें ज़्यादा नहीं बनाना है, ज़्यादा नहीं जलाना है, इसलिए हमने इसकी थिकनेस बढ़ानी है, इसलिए हमने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला है। तो कॉर्नफ्लावर है उसका स्टार्च है जो हमारे दूध को गाढ़ा करने का काम करेगा, थिक करने का। तो अब ये थोड़ा कॉर्नफ्लावर हमारा पक गया है, तो कॉर्नफ्लावर डालो उससे पहले, उसके बाद में आपको बिल्कुल भी दूध को छोड़ना नहीं है, नहीं तो कॉर्नफ्लावर नीचे चिपक जाएगा और आपका दूध का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो अब मैंने चीनी भी डाल दी, कॉर्नफ्लावर जैसे पक गया तो उसके बाद में मैंने चीनी डाली है। तो चीनी मैंने कितनी डाली है, छोटी कटोरी डाली है। तो छोटी कटोरी से आपको अंदाज़ा नहीं रहेगा, करीबन जैसे चार चम्मच डाली है, जो खाने वाले चम्मच होते हैं ना, वो चार चम्मच के लगभग मैंने डाली है। अब देखिए बिल्कुल हमारा बिल्कुल थिक हो गया है और इसका कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है। अब मैं इंडक्शन को कर दूंगी बंद। यदि आप गैस पे बना रहे हो तो बिल्कुल बंद कर दीजिए और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए, रूम टेम्परेचर पे आने के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद में ही हमें इसको icecream बनाना बनाना है। तो इधर मैं ठंडा होने के लिए रख दूंगी। तो इधर हमारा ठंडा हो गया है, बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आ गया है। अब मैं icecream जमाने के लिए रखूँगी, इसकी icecream बनानी है हमें। तो इधर मैं बिल्कुल सादा सिंपल ही गिलास यूज करूँगी। आ, जैसे सांचे मोल्ड्स होते हैं icecream के, वो बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने वाली। तो ये देखिए कांच के गिलास है वो यूज कर रही हूँ। आपके पास यदि कांच के, सभी के पास होते हैं ज़्यादातर, पर यदि आपके कांच के ना हो तो आप स्टील के भी यूज़ कर सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे कप भी यूज़ कर सकते हो, चाय पीने वाले वो भी यूज़ कर सकते हो, किसी में भी जमा सकते हो icecream. तो, तो Matka kulfi जमा रहे हैं हम। तो ये देखिए तीन गिलास में मैंने ये रख दिया है और तीन हमने जैसे चाय वाले डिस्पोजल आते हैं वो यूज ले रही हूँ। तो इनों में हम डाल देंगे। तो करीबन छः के लगभग में icecream बन जाएगी, आधे किलो दूध में इतनी बन जाएगी। तो ये इतना मैंने इतना ही थिक करना है दूध, आपको इससे ज़्यादा थिक नहीं करना है, तभी icecream आपकी अच्छी लगेगी। अब मैं इस पर रैप कर दे रही हूँ फॉइल पेपर जो आता है सिल्वर वाला फॉइल पेपर, वो यूज कर रही हूँ। तो ये क्या काम करेगा, जैसे हम जैसे फ्रीजर में रखेंगे तो आइस क्रिस्टल ना जम पाए, इस पर आइस सी आ जाती है तो वो ना आ पाए, इसलिए हम इस पर लगा रहे हैं। इससे ये ये या यही काम करेगी। यदि आपके पास फॉइल पेपर ये वाला ना हो तो सादा सिंपल वाली पन्नी भी आप लगा सकते हो, उससे भी आपके नहीं जमेगी, अंदर तक आइस क्रिस्टल नहीं जाएगी, इसलिए हमें ये लगा रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें स्टिक डालने वाले, तो स्टिक कैसे डालेंगे, तो इस पर हम ऊपर कट लगा देंगे, नाइफ से कट लगा देंगे तो हम स्टिक डाल पाएँ, और स्टिक डालेंगे तो वो बिल्कुल स्टेबल रहे, इसलिए हमें इस तरह से फॉइल पेपर ये भी काम करेगा, दो काम हो जाएंगे इससे। तो ये स्टिक हम लगा देंगे icecream वाली। तो ये icecream है करीबन चार से पाँच घंटे के लगभग में जम जाती है। फ्रीजर में रखोगे तो चार से पाँच घंटे में बिल्कुल सेट हो जाएगी हमारी icecream. तो चार से पाँच घंटे के लिए हम इसको रख देंगे फ्रीजर में, हमारे चार से पाँच घंटे में हमारी icecream बनके रेडी हो जाएगी। तो ये मैंने फ्रीजर में रख दिया है। अब मैं निकाल ले रही हूँ। चार से पाँच घंटे के बाद में हमें इसको निकाल लिया है। अब आपको निकाल के दिखाऊंगी। तो आप सोच रहे होंगे पहले रखी थी जब ज़्यादा icecream थी और निकालने में कम दिख रही है, तो प्लीज़ ये बच्चों ने ले निकाल ली थी पहले ही, तो उन्होंने खा ली। तो बच्चों को सब्र आप सभी को पता है कि कम रहता है, तो बच्चों ने दो पहले ही निकाल के खा ली, इसलिए ये चार ही दिखाई दे रहे, पहले छः गिलास दिखाई दे रहे थे, चार दिखाई दे रही है। तो इधर मैं जो डिस्पोजल वाला था उसको कट करके दिखा रही हूँ। तो डिस्पोजल वाला में सिंपल आप इस तरह से कट करके निकाल सकते हो, बहुत ईजी से निकल जाता है। यदि आप कट करके नहीं निकालना चाहो तो ऐसे भी थोड़ी देर के लिए रख दीजिए, आराम से निकल जाएगा। पर जैसे कट करके निकालते हैं ना तो बिल्कुल आ, आ, बिल्कुल पिघलती नहीं है जल्दी से और अच्छी निकलती है, इसलिए हमें इसको कट करके दिखाया है। और इधर हमने गिलास में रखी उसमें क्या करना है, एक से एक मिनट के लगभग रखना है और फिर हम हाथों से इस तरह से करके और निकालना है। बहुत ही ईजी से निकल जाती है आपकी आइसक्रीम। तो ये मैं पूरी आइसक्रीम इस तरीके से निकाल लूँगी। तो हमारी आइसक्रीम बहुत ही अच्छे से जम के रेडी हो गई है। और हमारी आइसक्रीम बनाने का तरीका आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको अच्छे अच्छे वीडियो इसी तरह के मिलते रहें टाइम टू टाइम। और भी आपको आइसक्रीम के वीडियो मैं करूँगी शेयर। तो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी में। Okay bye friend.